हालो दोस्तों स्वागत है आप सभी का सीडेस पूश्टर दोस्तों इस वीडियो में हम लोग सीजियल टीर टू के जो कोशन्स हैं उनके प्रेक्टिस करेंगे यह इंपॉर्टेंट कोशन्स हैं ऐसे आपको 200 प्लस को प्रवाइट किया जाएगा पहला कोशन है इसमें आपको ऑभेश को निकाल लाइत रूंबर जो नेट शुल्हिं उनिकूब का तो जो फई सब्सक्राइच भर मोला होता है एं अगर हमें हमें म कल नेकलना है तो इस से आनने नंबर आप जो नंबर हमें कर देना एं अब हमारे पासcjeश होगिया तो यहां पर हमारे पास N कितना है? 5 है, तो यहां पर हमें 5 लेना है, 5 कितना हो जाएगा? 6 हो जाएगा, अपान 2 का होल स्क्वाइर, अपान 5, यह हमारे पास कितना हो जाएगा? तो यह हमारे पास हो जाएगा, तो यह हमारे पास कितना हो जाएगा? 45 हो जाएगा, 45 हमारा का एक टांसर हो जाएगा, अगर भाईचान साब यह फार्मूला बूल जाते हैं, तो कैसे करना है? तो आपको numbers note करने हैं, इनका क्यों कर लेना है? 1, 8, 27, 64, 125, इन सभी को add करेंगे, और फिर आप इसे 5C divide करेंगे, तो भी यांचर यही आने वाला है, यहाँ पर हमें एक प्रेमिट दिया गया है, जिसका जो base है, वो क्या होता है? वो है equilateral triangle, ठीक है? यानि कि सभी sides बराबर हैं, यानि 8, 8, और 8, यहाँ पर जो इसका length of edge है, यानि कि इसके उपर, जो यह sides लगेंगी, ठीक है? यह तीन side बनेंगी, एक यह बन गी, एक यह, एक इसके पीछे, क्योंकि यह तीन हमारे पास क्या है? यहाँ पर हम लगेंगे, तो एक side यह हो जाएगी, एक side यह हो जाएगी, एक side यह हो जाएगी, यानि कि यह value है, हमारे पास 24 है, यानि कि जो हम लोग ऊपर, जो base है, base के ऊपर जो triangle लगेंगे, तीन वो क्या होंगे? अब अगर हमें total whole surface area निकालना होता है, तो क्या करते हैं? येतना भी हमारे पास faces होते हैं, उनकी area को हम लोग sum कर देते हैं, तो यहाँ पर हमारे पास 4 faces बनेंगे, क्योंकि 3 faces उपर हो जाएँगे, एक हमारा base हो जाएगा, तो हम भी क्या करना है? चारो को ही faces का area निकालके जोड़ देना है, तीन हमारे पास iosceles होंगे, एक equilateral triangle होगा, तो सबसे पहले हम equilateral triangle का area निकालते हैं, तो equilateral triangle होता है, उसका area होता है under root, 3 upon 4, A square, यानि कि 8 square हो जाएगा, फिर हमें क्या करना है, जो हमारे पास 3 triangle है, यानि कि 3 से कर देंगे, और iosceles triangle का जो formula होता है, वो बी अपान 4 यहां पर बेस होता है तो बीस हमारे पास 8 है तो 8 अपान 4 अंडर रूट कि 4 कि 20 स्क्वाइर बीस कोई हमारे पास कितना है जो 8 है और सारी 4a स्क्वाइर होता है तो 24 लेना पड़ेगा तो यह इंटू हो जाएगा 24 बीस कोई हमारे पास 8 यह फार्मूला होता है इसका इडिया निकालने का अब हमें क्या करना है इसको सॉल्व करना है तो सॉल्व करने के बाद इसका जो हमारे पास अंसर आना है 16 रोड 3 प्लस 48 रोड 35 आएगा और यह हमारे पास करेक्ट आंसर हो जाएगा इसके जो प्रिमिट और प्रिज्म है इनके सभी फार्मूले हम आलेड़ी बढ़ा चुके हैं वह आप क्या करना है याद कर लेना है यह जो भी कुशन आते हैं यह फार्मूला बेश्डी आते है और यह आसानी से हो जाते हैं अगर आपको फार्मूला पता है यहाँ पर हमें एक हाईष्ट कॉमन फेक्टर दिया गया है 15 एक्स वाई का और हमें बताना है कि जो एसी एफ होगा इन नमबर्स का वो किस से डिविजबिल होगा तू देखो हमारे पास सबसे पहले एक्स और वाई का जो एसी एफ है वो 15 है तो हम माल लेते हैं कि जो एक्स वाई हमारे पास नमबर है वो 15 ए है और 15 भी है ठीक है अब हमें क्या करना है कि यह 9 है इसमें से सबसे पहले हम आई पास जो नमबर्स है इनको नोट कर लीजिए 9x2-81 बाई स्कॉर और फिर 81 x2-9 बाई स्कॉर अगर दोनों से हम लोग कॉमन कुछ लेना चाहिए तो यहां से हम क्या कॉमन ले सकते हैं नाइन कॉमन ले सकते हैं तो हमने क्या करना है नाइन कॉमन ले लिया यहां से अंदर बचेगा हमारे पास एक्स स्कॉर माइनस नाइन बाई स्कॉर अगर यहां से हम नाइन कॉमन ले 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 तो यहां पर बचेगा 9x square minus by square अब क्या करना है जो हमारे पास x की value है और by की value इसमें put कर देनी है तो हम जब put करेंगे तो यहाँ पर 15 a का whole square हो जाएगा और यहाँ पर हो जाएगा 15 b का whole square इसी तरीके से यहाँ पर हो जाएगा 9 15 a का whole square और यहाँ पर हो जाएगा 15 b का whole square ठीक है अब यहाँ अगर आप common लेना चाहें क्योंब क्या होता है तो यहाँ पर हमें common लेना है तो यहाँ से देखी 15 निकल ला है यहाँ से भी 15 निकल ला है क्योंब करेंगे तो यहाँ पर पहले से है यहाँ से भी 15 निकलेंगा यहां से भी 15 दो बार निकलेंगा यानि कि हमारे पास जो SCF आना है यह आना है अब हमें क्या करना है कि देखना है कि इन में से कौन सा नमबर यह बन सकता है तो देखो 9 को हम क्या कर सकते हैं 3 x 3 लिख सकते हैं 15 को क्या लिख सकते हैं 3 x 5 लिख सकते हैं तो बस हमें देखना है कि इन नमबस में से कौन सा जो नमबर है इसको डिवाइट कर सकता है क्या 120 इसको डिवाइट कर सकता है नहीं कर सकता है क्योंकि सभी कि लाश्ट में क्या है जीरो है क्योंकि यहां पर कहीं पर भी टू हमारे पास नहीं है तो हम जीरो यहां पर ले नही कि अब एक नंबर बचाएगा 135 और 135 सही हो जाएगा ठीक है कि आपको पता भी है कि 59 जा कितना होता है मार पास 135 होता है तो फाइट जा 15 59 जा 135 हो जाएगा कि जब भी इस तरीके का आप से कोश्यन दिया जाए कि मेन हमाई पता है मीडियन पता है और मोड निकालना है तो यहां पर जो फार्मूला लगता है वो लगता है मोड इक्वल्स थ्री मेडियन माइनस टू में तो यहां पर हमारे पास मोड कितना हो गया है मोड हमीं निकाल लहीं है तो त्री इंटू ए फॉर्टी एट माइनस टू इंटू हमारे पास क्या हो जाएगा मीन 60 तो यहां पर हमारे पास कितना हो जाता है अच्छी तरीके से आएंगे सारे के सब्सक्राइए जो कॉंसेप्ट है अगर आपको पता है तो फिर आपको जो काम बचता है वो बचता है कल्कुलेशन का फिर आप कल्कुलेशन असाने से कर पाएंगे देखिए यहां पर इस तरीके के अगर कोशन आता है तो इसको अगर आप बेसिक मेतल्स जाएंगे टाइम आप अपने जूग कर लेगा लेकिन जब भी इस तरीके कोशन आता है जब भी कहा जाए कि ए जो है ए प्लस भी माल लेता है कि जो है वो एकस गंटे लेता है तो जो A होगा वो प्लस घंटे ले रहा है और B, A ब्लस B से ब्लस B घंटे जाला ले रहा है तो हमें बताना है कि जो A प्लस B होगे वो कितनी देर में काम कर लेंगे तो नाम हो जाए इसका मतलब की जो समय आएगा वो रूट A भी आएगा दखे तो यहाँ पर अगर हम देखें तो हमारे पास x की वैलुव आएगी डूरूट 12 इंटो 3 किमाने पास ay facilita już by 12 वारां गाने जयाता ले रहा है N3636 6 अब यहाँ पेमारे पास तो 6 आ गई find the number of days in which a can MAKE THE PAINTING ALONE तो देखो 6 गंटे में दोनों बना रहे हैं और जो A है वो कितने घंटे ज्यादा ले रहा है 9 गंटे जो है सारी 3 गंटे जो है वो ज्यादा ले रहा है तो A कितने घंटे में पेंटिंग बना सकता है तो 6 हमारे पास गंटे दोनों ले रहे थे और दोनों से ज्यादा समय कितना ले रहा है तो 6 प्लस 3 कितना हो जाएगा नौ हो जाएगा नौ हमारे पास करेक्ट आंसर हो जाएगा तो इसकी जो ट्रिक थी वो थी कि ए प्लस भी के टाइंग को निकालने की वह थी ए भी जहां पर ए आपके पास होगा ज्यादा समय और वी वी क्या है ज्यादा समय तो यह हमारे पास सौट ट्रिक थी इप सेक एक्स प्रस टैनेक्स एक्वल्स हमाएं फाइब दिया गया है और कॉसेक भाई मैनस स्कॉट भाई एक्वल्स बनापॉन तरी दिया गया है तो फाइंड दा वैलू अप सेक्स माइनस कॉसेक्स का एंड टैनक्स माइनस कॉट बाई तो देखो यहाँ पर हमें क्या करना है स्प्रस टैनक्स है तो यहां से हमें सबसे पहले इसको देख लेना है अगर हम इसको इस तरीके से थोड़ते हैं शेक एक्स प्रस मैनस 10x plus cot y, तो यहाँ पर हमारे पास 6x minus 10x हो जाएगा और जो हमारे पास 6x minus cot y हो जाएगा, जब भी हमें 6x plus 10x equals 5 दिया है, यानि कि 6x plus 10x की value दी गई है, तो हम क्या करते हैं, कि 6x अगर minus 10x इंकालना है, तो जो भी हमें value दी गई हो थी, उसका बनापॉन कर देते हैं, यानि कि 1 upon 5, 6x minus 10x की value हो जाएगी, इसे तरह किसे 6x minus cot x, cot y equals 1 upon 3 हमें दिया गया है, इसका हमें उल्टा कर देना है, यहाँ पर हमें उल्टा करने की यहाँ सकता नहीं है, क्योंकि हमसे 6x minus cot y ही पूछा गया है, तो हम क्या करेंगे, 1 upon 3 यहाँ पर नोट कर देंगे, अगर इनका हम LCM लें, तो LCM कितना आ जाएगा, तो 538, ओपर 8 हो जाएगा, नीचे 15 हो जाएगा, यहाँ पर plus कर लिजिए, यह plus होगा, अगर हमारे पास plus होता है, तो हमारे पास जो यहाँ पर आंसर आजाएगा, वो 3 आजाएगा, क्योंकि हमें इसका क्यार देना है, रिवस कर देना है, तो 538 हमारे पास 15 हो जाएगा, 1516, 16 upon 5 हो जाएगा, इसको जब आड़ करेंगे, तो 538 15, 1 बचेगा, 523 10, यहाँ पर जो कूशन आप देख रहे हैं, आपको देखके लगेगा, कि यह बहुत कुशन सराल है, लेकिन यहाँ पर आपको दो चीजें दिक्कत करेंगी, एक तो आपको इंच में बदलना आना चाहिए, दूसरा जो आना चाहिए वो आपको आना चाहिए, कि कैल्लेकुलेशन कैसे फास्ट के जाएं, िसमें जो आपको दिulator देगा वह देगा एक तो आपको इंच में बतलने के दिखक्त देगा इंच से सेंटीमेटर में क्योंकि सारी के सारा जो अंसर शच्रम है उने कि और दुसरा दिक्कत देगा यहाँ पर दिख्कत देगी बस अगर दो चीज़ें आपने कर लिए तो इस कोशन को असानीच कर पाएंगे ऐसे कोशन आते हैं आपको लगता है कि हमें कॉंसेप्ट तो आता है हमारा अंसर नहीं आ रहा है तो दिख्कत यही होती है कि इसमें कलेकुलेशन फसा देता है और जो थोड़ा पास डाइमीटर दिया गया है यानिकि हमें रेडियस निकालना जो कि 6 हो जाएगा इसे अगर सेंटीमिटर में चेंज करें तो शेंटीटू 2.54 करना पड़ेगा तो इस पोजा टॉज़ा थो तर्टी तर्टी तो टर्टी टूघ्टी तू का इटिरी शिक्स जो जा ट्वा सर्कंफ्रेंट का जो फार्मुला होता है वो माले पास 2 Pi R होता है यहाँप डाल डार्ट बैलियू पूट कर सकते हैं 2 x 227 x 15.24 को यहाँप कर 15.24 अगर हम पूट कर रहे हैं कि तो यह कट नहीं राय तो हम क्या करते हैं यह 22 22.7 को 3.14 लिख लेते हैं तो इससे हमें डिवाइड नहीं करना पड़ेगा हम मल्टिप्लाइब करके आंसर ले आएंगे योगी आपको पता है कि जो आई होता है उसकी दो वैल्यू हमारे पास होतीं तो फ्वैल्यू होती है इसका जब यूज करते हैं जब हमारे पास कितना आ जायेगा 16, 16, 22, 32, यनि कि last में हमरे पास जो unit digit आनी चाहिए, 2 आनी चाहिए, यनि कि option ये पहला हमारे पास गायब हो गया, option जो तीसरा है, वो हमरे पास गायब हो गया, दो option हमरे पास बचे है, अब दो option में से हमें ढूरना पड़ेगा, तो हमें multiply तो करना ही पड़ेगा, तो इसे सब्सक्राइब करें तो इसमें कह रहा है कि आपको पता है कि जो हमारे पास 198 इसके सबसे पहले फैक्टर कीजिए 198 की अगर हम फैक्टर करें तो 3618 तो आपको देखना है कि अगर हम कोई भी इसकी डिजिट है वह परट दें तो क्या हमारे पास यह जो नंबर आये हैं इनकी डिविजिबिल्टी लग पाएगी तो 198 को पर हम 981 लिख दें तो यहां पर क्या शिक्स को हम लोग सकते हैं 32 तो अब 981 हमने लिख दिया हमारे पास डिजिट है वो लिवर्स हो गई तो क्या इसमें टू की जो आइटेंटिटी हो लग पा रही है बिलकुल नहीं लग पा रही है शिक्स की लग पाएगी नहीं लेगेगा क्योंकि से डिवाइडी नहीं होने बाला है कि इसके बाद हमारे पास प्रस्ता है थरी प्रेंटिक कर सकते हैं लेकिन हमें यह पर पता होना चाहिए कि 3 के जो हमारे पास रूल होता है वो क्या होता है सम अब डिजिट होता है सम अब डिजिट अगर थ्री से नहीं चाहें हम नाइन बन प्रस एट लिखें कुछ भी लिखें हमारे पास जो डिजेट से माने वाला है तो जो हमारे पास डिविजुल्टी है कभी नहीं बतलने वाली तो थी हमारे पास यहां पर कर्रेक्ट आंसर हो जाएगा अगर हम इनकी जो डिजेट्स है इनको रिप्लेज कर है कौन से हमारे पास नम्बर बन सकते हैं क्योंकि हमारे पास जाहीं ही नहीं तो है darauf भी जाता है जो डॉमें没有 करना होता है इससे हमारे जो सवाल होते हैं वो जल्दी हो जाते हैं तो कभी भी एक method पर आपको इस्टिक नहीं रहना चाहिए आपको जितने भी method आते हैं उनको यूज करना सीखिए कि किस question में हम कौन सा method लगा सकते हैं लेकिन कौन सा वेस्ट होगा जो हमें आंसर कुछ ही सेकंट में दे सकता है या जाज जादा एक मिनट के अंदर हमें आंसर दे दे तो ऐसे आपको questions को यूज करना चाहिए